हेलो एवरिबड़ी इजी कॉन के यूटिव चैनल में फिर से एक बार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आशा कर रहा हूँ अगर आप यह वीडियो देख रहे तो बहुत अच्छी सेहत में होंगे और गर में रहके अपना और अपने परिगार का बहुत अच्छे से खयाल रख रहे होंगे यह वीडियो में आपको अगले 21 दिन के लॉकडाउन में किस तरीके से बहुत अच्छे कॉंसेप्ट से स्टॉक मार्केट से पैसा कमाया जाए चाहे वो कोई भी सेगमेंट हो स्टॉक्स हो स्टॉक फ बना रहा हो तो वीडियो को ध्यान से देखेगा एंड तक देखेगा थाकि आपको कॉंसेप्ट अच्छे समझ पाए और अगले 21 दिनों में आप एक बहुत अच्छी इंकम जनरेट कर पाए तो तो तोस्तों कॉंसेप्ट रेंज ब्रेकाउट्स पे ही बेस रहे सबको बता दिया जान से प्राइस क्विकली बाहर निकल जाए तो दोस्तों रेंज ब्रेकाउट बहुत ही जादा एफेक्टिव हो जाता है और सेकेंड जो पॉइंट है उसका एक्जीक्यूशन रेंज ब्रेकाउट को आप कितने अच्छे से एक्जीक्यूट कर पार मतलब की रेंज देगर आपकी बन रही है 110 हाई बना और 100 लोग बना तो हाई ब्रेक करने पे 110 ब्रेक होने पे आपका बाई ट्रीड कहाँ इनिशेट हो रहा है क्या आपको 110 वाली प्राइस पे ही मिल रहा है या 115 पे पांच लुए का स्लिपेज खाके वह आप कैच कर रहे हो उस पे भी बह प्राइस बहुत क्विकली मूग कर जाती है उनको बोलते हैं अंस्टेबल जोन प्राइस के लिए उस जोन अंस्टेबल है तो हम उन एरियास पर फोकस करना चाहेंगे उन एरियास को चुन चुन के पकटके निकालके वहां पर रेंजिस बनाके उसके ब्रेक आउट को फॉल इसलिए प्राइस वहां से बहुत क्विकली मूग कर रही है तो हमें ऐसे एरियास पता लगाना है और इनके बहुत सारे तरीके होता है अगर आपको कोई तरीका पता है नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर कीजिए और मैं उस पर भी एक वीडियो ज़रूर बनाऊं तो बॉलिंजर मैंट का कॉंसेप्ट यह कहता है कि प्राइस 90-95% अपने जो 20 मूविंग जो होता है उसके सेकेंड स्टांडर्ड डेवेशन के अंदर रहती है जो लोग कॉमर्स या इंजीनिरिंग फील्ड से होंगे जिनों मैंच थोड़ी बहुत पढ़ रखी अपने अंदर कंफाइंड रहती है पर 5-10% अफ दे टाइम जब प्राइस बहार निकलती है और वहीं से हम एक बहुत ही अच्छा करना चाहेंगे तो प्राइस जब बॉलिंजर बेंड से बहार निकलती है जब कोई कैंडल बॉलिंजर बैंड को ब्रेक करता है और उसके ऊपर ख्लोग देता है तो प्राइस वहांचे beloved क्विकली gì कर जाती है B तो एक ऐसी जो कैंडल आईगी जो कंट्रोल लाइन पर ले आए प्राइस को बॉलिंजर बैंट के अंदर ले आए बहुत बड़ा इनिशेटिव मुव आएगा जो प्राइस को और दूर ले जाए जो भी हो उससे आमें फर्क नहीं पड़ता वो रेंज बेकाउट का काम है डिरेक्शन डून के निकालना हमारा काम है ऐसे जोन सा इडेंटिफाई करना जहां पर यह से प्राइस क्विकली मुव कर जाए यह पहला इडिया मैंने आपको दिया कि भी बॉलिंजर बैंट से बहा तो एक लाइव एक्जामपल भी मैं आपको दिखाने वालों वीडियो लंबा ना हो इसलिए उसको दूसरे वीडियो में कवर करूंगा मेक शूर करें वो वीडियो को भी आप बहुत द्यान से देखो ताब कि आपको कॉंसेप्ट समझ आजए और उसके बाद आपको अगले एक किस दिन तक कुछ भी नहीं करना दोस्तों आप अपना फेवरेट स्टॉक फेवरेट फ्यूचर फेवरेट कॉमोडिटी उठा ली उसी इमेडियेट प्राइस पॉइंट को कैच करके उसके अराउंड वो विड्स जितनी रेंज बाना कि अपने आप ट्रेडिंग सॉफ्ट्वेर स्टार्ट कर देगा तो वह दोस्फ्ट्वेर के बारे में मैं आपको अगले वीडियो में लाइव ट्रेडिंग के साथ बता आउंगा कि बहुत अच्छे जयोस डाउट को मैं क्लियर कर पाऊ मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू टेक केर और हैपी ड्रेडिंग